Good morning friends, this is CA Amit Jain. Friends, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा छह basic excel functions जो कि बहुत ज्यादा यूज होते हैं। तो जो बिल्कुल beginner हैं, जिन्होंने अभी excel बिल्कुल स्टार्ट किया है, राइट, कुछ भी आइडिया नहीं है बहुत ज्यादा, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज्यादा काम का है। तो फ्रेंड्स, छह फंक्शंस कौन-कौन से हैं? Addition, subtraction, division, multiplication, percentage and average, right. तो इन छह फंक्शंस के बारे में हम लोग आज वीडियो में देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कीजिएगा, सो that future के सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच पाए। एंड फ्रेंड्स, मेरे साथ excel पे वेबिनार ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, स्क्रीन आप लोगों के सामने है, राइट। ये फाइल मैं यूज करूंगा, इस फाइल को आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, राइट फ्रेंड्स। तो सबसे पहला फ्रेंड्स फंक्शन है हमारे पास एडिशन। एडिशन क्या है फ्रेंड्स, मेरे को दो नंबर्स को ऐड करना है। excel में हम कैसे करेंगे उसको? सिंपल फ्रेंड्स, मेरे पास Q1 और Q2 की सेल है, राइट। Q1 और Q2 की सेल है, मेरे को इन दोनों को प्लस करना है, Q1 और Q2 का टोटल चाहिए। तो एक ऑप्शन तो है इक्वल्स टू मैं दिस प्लस दिस, राइट, इन दोनों को प्लस करूंगा। और भी नंबर है, आप प्लस लगा लगा के उनको सिलेक्ट करते रहेंगे, राइट। और आपको जब सारे नंबर सिलेक्ट हो जाए प्लस लगा लगा के, देन एंटर करना है, तो आपको टोटल पता चल जाएगा। दूसरा एक सम फंक्शन होता है, आप उसको भी यूज कर सकते हैं, equals to S U M sum bracket start, right. Number one number two पूछ रहा है, आपको अलग अलग नंबर सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आप पूरा रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं, पूरा रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने रेंज सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर, तब भी आपके पास आंसर आ जाता है, राइट। और आपको सिंपल इसको सारी रेंज में नीचे कॉपी करना है, राइट। सारी रेंज में आपको चाहिए, हर आइटम का आपको सम चाहिए, तो आप सिंपल फ्रेंड्स इसको कॉपी करेंगे और कॉपी करके इसको नीचे पेस्ट करेंगे, राइट। तो फॉर्मूला जो है सारे में लग जाएगा, ये उससे रिलेटेड आइटम्स को सम करके आपको दे देगा, राइट। दूसरा फ्रेंड्स देखेंगे सब्सट्रैक्शन। सब्सट्रैक्शन क्या होता है? Basically difference in Q1 and Q2। मेरे को Q1 और Q2 की सेल में कितना डिफरेंस है वो निकालना है, तो equals to Q2 minus Q1, Q2 minus Q1, right. Q2 minus Q1 मैंने किया, एंटर किया, तो मेरे पास डिफरेंस आ गया कि Q2 में मेरी सत्ताईस सौ अट्ठारह रुपए इकहत्तर पैसे से सेल डाउन हो गई। कॉपी किया मैंने और इस फॉर्मूले को नीचे तक पेस्ट कर दिया। कॉपी के लिए कंट्रोल सी और पेस्ट करने के लिए control V, right. Shortcut की कंट्रोल सी कंट्रोल वी है, या मैं आपको अभी मेन्यू में भी दिखा दूंगा, मेन्यू में भी दिखा दूंगा, राइट। तीसरा ऑप्शन है planned sale for Q3। Planned sale for Q3 क्या है? मेरे पास फ्रेंड्स दिया हुआ है प्राइस पर यूनिट कि भाई एक यूनिट का प्राइस क्या है, और मेरे को ये बता दिया जी कि Q3 में कितने यूनिट सेल हो सकते हैं, वो प्रोजेक्शन दे दी। टोटल मोटा मोटा आइडिया कि भाई हम हो सकता है हम इतना सेल कर दें Q3 में, इतना माल बेच दें, इतने यूनिट बेच दें। तो मेरे को यूनिट का प्राइस पता है और नंबर ऑफ यूनिट पता है, तो मेरे को प्लान्ड सेल कितने की होगी Q3 की। सिंपल है फ्रेंड्स, मैं simple price per unit multiplied by जो मेरे planned for Q3 units हैं कि इतना मेरा यूनिट सेल हो सकते हैं, मैंने उसको मल्टीप्लाई किया, राइट। इसको कॉपी करना है मेरे को, एक तो कंट्रोल सी ऑप्शन है अपने पास, या फिर फ्रेंड्स आप क्या कर सकते हैं, आप होम के अंदर जाएंगे और होम के अंदर फ्रेंड्स आपके पास यहां पर एक कॉपी का ऑप्शन आता है, राइट। कंट्रोल सी शॉर्टकट की आपको यहाँ लिखा भी दिखाई दे रहा है, कॉपी किया एंड फ्रेंड्स इस पूरी रेंज में आपको इसको क्या करना है, पेस्ट कर देना है। आपने यहां तक इसको पूरी रेंज को सिलेक्ट किया एंड होम में जाके फ्रेंड्स आपके पास पेस्ट के अंदर, राइट, या तो पेस्ट पे आप क्लिक कर दीजिए या पेस्ट के अंदर अलग अलग ऑप्शन आते हैं अपने पास। मैं पेस्ट पे क्लिक करूंगा तो ये पेस्ट हो जाता है। तो आप शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं या ऊपर मेन्यू बार से भी यूज कर सकते हैं, राइट। शॉर्टकट की से काम थोड़ा फास्ट हो जाता है। डिवीजन करना है फ्रेंड्स, डिवीजन क्या है, quantity sold in Q1। Q1 में कितनी क्वांटिटी मैंने सेल की, राइट। तो मुझे Q1 की सेल पता है, टोटल माल कितना बेचा और प्राइस पर यूनिट मुझे पता है कि एक यूनिट का प्राइस क्या है। तो मुझे क्वांटिटी निकालनी है, तो इक्वल्स टू Q1 की sale divided by divided by price per unit. Total sale को प्राइस पर यूनिट से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास क्वांटिटी आ जाएगी, राइट। तो मेरा ये डिवीजन आ जाता है, राइट। डिवाइड किया मैंने तो इसको कॉपी किया और सिंपल फ्रेंड्स नीचे तक मैंने इसको पेस्ट कर दिया, control C and control V paste कर दिया मैंने, तो मेरे को डिवीजन पता चल गया। Percentage, percentage change in Q2, percentage change in Q2 मतलब Q1 से Q2 में जो इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ। हमने कॉलम एच में डिफरेंस निकाला था कि ये इंक्रीज हुआ है या डिक्रीज हुआ है, तो ये सत्ताईस सौ रुपए से मेरे सेल कम हो गई, बावन सौ रुपए से इस आइटम की सेल मेरी बढ़ गई, राइट, Q1 से Q2 में। तो यहां मेरे को उसकी परसेंटेज बतानी है कि कितना परसेंटेज चेंज आया, राइट। तो सिंपल फ्रेंड्स इक्वल्स टू जो भी मेरा डिफरेंस है, जो भी मेरा डिफरेंस है, राइट, Q1 और Q2 का, इसको मैं डिवाइड किससे करूंगा, Q1 से, क्योंकि Q1 से डिफरेंस निकालना है कि Q1 से कितना परसेंट मेरा इंक्रीज हुआ या Q1 से कितना परसेंट मेरा डिक्रीज हुआ। तो जिससे भी निकालना है उससे मैं डिवाइड करूंगा। मैंने इसको इससे डिवाइड किया तो फ्रेंड्स आप देखेंगे मेरे को फोर परसेंट आ गया, राइट। ये परसेंटेज का साइन आपके केस में नहीं दिखाता है अगर, तो होम में जाके फ्रेंड्स आप यहाँ परसेंट पे क्लिक कर दीजिएगा, राइट। परसेंट पे क्लिक करेंगे यहाँ आपको परसेंटेज का साइन दिखा देगा, राइट। मैंने इसको कॉपी किया और नीचे तक फ्रेंड्स आप देखेंगे मैंने इसको पेस्ट कर दिया, तो ये मेरे को दिखा रहा है ये चार परसेंट से कम हो गई मेरी सेल, इस आइटम की फोर्टीन परसेंट से बढ़ गई, राइट, सेवन परसेंट से बढ़ गई, कुछ आइटम कम हुए कुछ आइटम मेरे बढ़ गए। एंड फ्रेंड्स लास्ट फंक्शन है फ्रेंड्स अपना एवरेज। एवरेज क्या है, मेरे को मल्टीपल पीरियड में कितनी सेल हुई, मल्टीपल आइटम्स का एवरेज निकालना है कि ऑन एन एवरेज मेरा क्या रिजल्ट रहा। तो मैं देखना चाहता हूं average of Q1 and Q2, Q1 and Q2 में जो टोटल सेल हुई है उसका एवरेज क्या है, उसका एवरेज क्या है। तो मैं सिंपल क्या करूंगा फ्रेंड्स, इक्वल्स टू ब्रैकेट के अंदर Q1 plus Q2, bracket close, bracket के अंदर Q1 plus Q2, right, दोनों को मैंने ब्रैकेट के अंदर रखा Q1 and Q2 को, एंड फिर उसको मैंने क्या किया, divided by divided by average निकालना है। एवरेज निकालने का मतलब क्या है फ्रेंड्स, डिवाइडेड बाय जितने भी मेरे नंबर ऑफ आइटम है, Q1 number one, Q2 number two, total number of item two है, तो मैं डिवाइड बाई टू करूंगा, डिवाइड बाई टू करूंगा, एंटर करूंगा, मेरा एवरेज आ जाएगा। एक तरीका तो यह है कि मैं इस तरह से एवरेज निकाल सकता हूं। दूसरा तरीका फ्रेंड्स जो मैं सजेस्ट करूंगा आप लोगों को यूज करना चाहिए, वो एवरेज का फंक्शन आप यूज कर सकते हैं, equals to A V E R A G E, आपने एवरेज लिखा, ब्रैकेट स्टार्ट किया, एवरेज लिखा, ब्रैकेट स्टार्ट किया और ये पूछ रहा है जी नंबर वन नंबर टू, जितने भी नंबर है उनको एक साथ सेलेक्ट कर लो, आप एक साथ सेलेक्ट कर लो। मैंने एक साथ सेलेक्ट कर लिया और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया, राइट, और एंटर किया तो ये अपने आप उस रेंज में जितने भी आइटम है उनका एवरेज दे देगा। तो पहले जो मेरा रिजल्ट आया था और जो अब रिजल्ट आया दोनों बिल्कुल सेम है फ्रेंड्स। सिंपली मैं इसको कॉपी करूंगा और नीचे तक मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, राइट। तो इस तरह से मेरे पास सारे आइटम्स का एवरेज आ गया, राइट फ्रेंड्स। तो आई होप फ्रेंड्स छह फंक्शंस बहुत ज्यादा यूज होते हैं, जो बिल्कुल beginner है उनके काफी काम के हैं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा एंड अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कीजिएगा सो दैट फ्यूचर के सारे नोटिफिकेशन, सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच पाए। एंड फ्रेंड्स मेरे साथ excel पे वेबिनार ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं।